प्राचीन किस्से कहानियों में आपने विशाल का इंसान या दैत्तों के बारे में तो सुने ही होंगे हाला कि वो सब तो सिर्फ किस्से कहानियों के बाते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि इस जमाने में भी असली जिन्देगी में कुछ ऐसे लोग मौजुद है जो अपने विशाल का लंबी शडीर के वज़े से किसी दैत्ते या रियाल लाइफ जाइंट से कम नहीं है दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको मिलाने वाले हैं ऐसे ही पांच लोगों से जिन्हें देखने के बाद आपके आखे फटी के फटी रह जाएंगी तो दोस्तो चलिए करते हैं शुरुवात नमबर पाच रिद्वान शर्बीट इनका नाम 2005 में गिनेस बुक आफ वाल रेकॉर्ड में दर्ज हुई थी दुनिया की सबसे लंबी इंसान के तौर पे 1968 में तनिशिया के राज जबेल में जन्मी थी रिद्वान इनकी लंबाई थी लगभग 7.9 इंच दोस्तो अब मिलिये भारत के सबसे लंबे इंसान धर्मेंद्र पताप सिंग से जो की लगभग 8.1 इंच के है धर्मेंद्र सिंग यूपी के रहने वाले हैं और वो अभी 45 साल के है उनका कहना है कि इतनी लंबी हाइट के वज़े से पहले तो उनके कुछ दोस्त उनको उट चिराफ कहे के चिराते थे लेकिन वक्ते के साथ साथ सब कुछ ठीक हो गया और वो अभी वहाँ के लोकल सेलिब्रेटी भी है सूतरों के अनुसार इगौर जब 10 साल के थे तभी उनका हाइट लगभग 5 फीट 10 इंच का हो गया था डॉक्टरों का कहना है कि इगौर को एक ब्रेन डिजीज है जिसके चलते उनके पिटुटेरी ग्लेंट से ज्यादा ग्रोथ हॉर्मोन रिलीज होने के वज़े से ही उनकी इतनी हाइट बर गई है आपको बता दे कि इगौर ही उस की सबसे लंबी इंसान है नमबर दो दोस्तों अब मिलिये बाव सिशान से जिनकी लंबाई है लगबग 7.9 इंच आपको बता दे कि इनको कोई भी पिटुटेरी डिजीज नहीं है ये पुरी तरह से नेजरेली इतनी लंबी हुई है बाव सिशान बास्केटबॉल प्लेयर और आर्मी में भी रह चुके है नमबर वन दोस्तो ये है सुल्तान कोजैन जो की मार्डिन तुर्की के रहने वाले है इनका हाइट है लगबग 8.3 इंच जो की किसी आम इंसान के मुकाबले काफी जादा लंबी है अगस 2009 में इनका नाम गिनिस बुक आफ वाल रिकॉर्ड में दर्ज हुई है असल में सुल्तान को एक्रोमगली नाम के एक बिमारी है जिसका वज़े से ही इनके हाइट इतनी लंबी हो गई है आपको बता दे कि फिलहाल सुल्तान ही दुनिया की सबसे लंबी इंसान है तो दोस्तो ये थी दुनिया के 5 सबसे लंबी इंसान इन में से कौन आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया वो नीचे कॉमेंट में बताईए वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं की है तो जल्दी से कर लीजिए क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो से लाता रहता हूँ तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अलविदा